Hello friends, welcome to Tech Classes. मैं हूं आपका दोस्त सी एस और मेहरान। लोगों को काफ़ी उम्मीदें थी budget 2021 से, लेकिन उन सभी उम्मीदों पर गवर्नमेंट ने पानी फेर दिया है। पहली उम्मीद ये थी कि इस बार इनकम टैक्स स्लैब में चेंज होगा, इनकम टैक्स स्लैब की जो है वो इंक्रीज़ होगी, लेकिन फाइनेंशियल ईयर 21-22 के लिए भी इनकम टैक्स स्लैब रेट को अनचेंज रखा गया है, उसमें कोई भी जो है चेंज नहीं किया गया और ना ही उसको इंक्रीज़ किया गया। दूसरी जो लोगों को उम्मीद थी वो थी कि स्टैंडर्ड डिडक्शन को गवर्नमेंट इंक्रीज़ करेगी, लेकिन स्टैंडर्ड डिडक्शन को भी गवर्नमेंट ने इंक्रीज़ नहीं किया है, वो भी लास्ट ईयर की जो स्टैंडर्ड डिडक्शन 50,000 थी उस लिमिट को सेम रखा है। थर्ड जो लोगों को उम्मीद थी कि गवर्नमेंट जो है 80C की जो है और 80D की जो डिडक्शन है उसको इंक्रीज़ करेगी, लेकिन उसमें भी गवर्नमेंट ने कोई भी एक्सटेंशन नहीं दी है। सिर्फ इनकम टैक्स के रिगार्डिंग एक चेंज लेके आई है कि जो, जो टैक्स पेयर्स है जिनका टर्नओवर 5 करोड़ से ज़्यादा था उनके लिए ऑडिट कंपलसरी था, लेकिन उस लिमिट को इंक्रीज़ करके गवर्नमेंट ने उस लिमिट को 10 करोड़ कर दिया। अगर आपकी 95% ट्रांजैक्शंस डिजिटल है, ऑनलाइन है, उसका पैसा बैंक में आ रहा है, तो उस केस में आपकी जो ऑडिट की लिमिट है वो उसको 5 करोड़ से इंक्रीज़ करके 10 करोड़ कर दिया गया है। और एक जो और उसमें अमेंडमेंट निकल के आई है बजट में कि जो सीनियर सिटीजन है जिसकी एज 75 ईयर से ज़्यादा है उसके लिए आईटीआर भरना ज़रूरी नहीं है। तो ये गवर्नमेंट की बजट में अनाउंसमेंट्स हैं जिसमें इनकम टैक्स स्लैब में या कुछ और कोई भी अमेंडमेंट नहीं की गई है, जिसमें लोगों को काफ़ी उम्मीद थी उसमें कोई भी चेंज नहीं किए गए। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.